अस्सलामुअलैकुम, कैसे हैं आप सब? हम सब भी अल्लाह के शुक्र से बिल्कुल ठीक है। तो आज मैं बड़ा ही सिंपल और सादे तरीके से खाना बना रही हूँ और बना भी सिंपल से ही खाना रही हूँ। तो ये मूंग मसूर की दाल है, उसमें मैं मसाले वगैरह डाल रही हूँ। तो थोड़ी सी मैंने कुटी हुई मिर्चें डाली हैं और पिसी हल्दी, पिसी मिर्ची और ये मिर्चों को थोड़ा मोटा मोटा काट के डालूँगी, क्योंकि क्या होता है ना, सिर्फ इसका रस इसमें आ जाता है, मतलब फ्लेवर वगैरह आ जाता है। मिर्चें तो वैसे भी फिर फीकी हो जाती हैं, तो इसे कोई दाल के साथ खाना पसंद नहीं करता। तो इसलिए मैंने बड़े बड़े टुकड़े डाले ताकि वो खाने में फिर एकदम से निकल दिख जाते हैं सामने, तो उसे अपन हटा भी दें खाने में। और साथ में मैं टमाटर वगैरह भी डाल के और इसको चढ़ा दूँगी। बहुत ही सिंपल तरीके से मैंने ये मूंग मसूर की दाल बनाई थी और अब मैं हमेशा यही वाली दाल बनाती हूँ, काफ़ी मज़े की बनती है और बहुत ही टेस्टी भी लगती है। और इसमें सिंपल सा लहसुन का बघार दूँगी। और ये क्या है, पहले मैं ना तुअर की दाल बहुत बनाती थी अक्सर, मसूर की और मूंग की दाल तो मैं बनाती नहीं थी, अगर बनाती भी थी तो मैं उसकी खिचड़ी बनाती थी। पर एक बार मैंने अम्मी ने बोला था मेरी, जब उनकी तबीयत ख़राब थी, कि मूंग मसूर की मिला के दाल बनाना बहुत ही मज़े की बनती है। तो जब से मैंने बनाई तो मुझे हमेशा अब यही दाल बनाती हूँ मैं। अब तुअर की तो मैं बहुत कम ही से बनाती हूँ। अच्छा, जब उस दिन इससे पहले मैंने एक दो वीडियो पहले की वीडियो डाली थी ना मैंने एक दो दिन पहले की, तो आपको मैंने बताया था कि मैं रात का टाइम था तो मैं ना राशन का सामान लेने गई थी, तो वहाँ पर मैं मूंग मसूर की दाल मिलवा के ले रही थी बराबरी की। तो वहाँ पर एक पंजाबी अंकल खड़े थे, तो वो कहने लगे आप ये दाल है ना बनाती हो ना, आप ये दाल किससे सीखी हो बनाना? तो मैंने बोला किसी से नहीं, मेरी मम्मी ने बताया था। तो कहने लगे ये वाली जो मिला के दाल खाते हैं ना, तो ये पंजाब से निकली है, ये पंजाबी लोग खाते हैं, ये पंजाब में ज़्यादा बनाई जाती है। तो मुझे पता नहीं था ये दाल पंजाब की है या क्या है। अगर आप लोगों को पता है किसी को तो ये बात मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा, अगर किसी को ये बात पता है तो। मुझे तो नहीं पता था कि है ना ये दाल पंजाब से मशहूर हुई है, पर वो पंजाबी अंकल तो मुझसे ऐसा बोल रहे थे। अच्छा, अभी गर्मियाँ स्टार्ट हो गई हैं ना, तो सादे सिंपल ही शाम के टाइम खाने अच्छे लगते हैं। वैसे तो खैर सुबह सब नाश्ते में पराठे, रोटी या सब्ज़ी वगैरह यही चीज़ें पसंद करते हैं। और हस्बैंड और बेटा तो अभी स्कूल जा रहा है, तो उसको तो टिफ़िन में भी मैं पराठे या सब्ज़ी वगैरह ही रख के देती हूँ। तो इसलिए शाम के टाइम में हल्का खाना बनाती हूँ। यहाँ पर मैं कचूमर बना रही हूँ और ये नींबू मैंने जो आपको दिखाए, ये मैंने एक महीने से रख के रखा था और अभी तक ये एकदम रस वाला और हरा रखा हुआ है। तो इसको मैं हमेशा यही वाला नींबू नहीं, हमेशा मैं हर नींबू इसी तरह से रखती हूँ। तो आप लोगों को मैं ये एक टिप दे रही हूँ, ये बहुत ही काम की है। नींबू बहुत टाइम तक चलते हैं और ख़राब भी नहीं होते हैं। तो नींबू को जब हम धो के और सुखा लेते हैं अच्छी तरीके से, ऊपर उसका पूरा पानी सूखा हुआ होना चाहिए और अच्छे से दो तीन परत पेपर की लेके उसको उसमें लपेट दें और फिर ना एक पन्नी में लपेट के फ्रिज में रख देंगे ना, तो वो आपके एक महीने क्या दो महीने तक वो नींबू ना कर रहे होंगे ना ख़राब होंगे और ख़ूब चलेंगे। इस तरह से मैंने रमज़ानों में भी खूब चलाए, पहले लेके रख लिए थे। अच्छा, जब मैंने daal chawal बनाए तो उसके साथ मैंने कचूमर भी बनाया है।
और वो बिट्टू के लिए ना वो उसको वो पसंद है मक्के का पोहा तो वो तो ऐसे ही खाने के लिए बनाया है। ये दाल चावलों के साथ खाने के लिए papad और साथ में मैं मिर्चें भी तलूँगी तो ये मिर्चें भी मैंने बहुत सादे तरीके से तली हैं। इसमें कोई सा भी मसाला नहीं भरा, ये भी मैंने अपनी अम्मी के तरीके से तली है। जब हम लोग छोटे थे, घर पे थे तो हमारी अम्मी इस तरह से daal chawal बनाती थी और इसी मिर्चियाँ बहुत सारी बनाती थी। तो इसमें कुछ भी नहीं करना रहता, बस इसको मिर्ची में चीरा लगा के सिंपल सा एक चुटकी में नमक ले लेके एक एक चुटकी के हिसाब से मिर्चियों में डाल देते हैं। और ये बड़े ही मज़ों की मिर्चियाँ लगती हैं, हमारे घर में सबको पसंद थी उनके हाथ की ये मिर्ची। और जब पूरी तल जाएंगी तो फिर नींबू डाल देंगे। तो ये मिर्चें आप माशाल्लाह से पूरी ख़त्म हो गई थी हमारे घर में, हस्बैंड को भी पसंद आई थी और बच्चों को भी। और सुबह के नाश्ते के और टिफ़िन के लिए मैंने कद्दू की सब्ज़ी भी बनाई थी। और मैंने तो बिल्कुल थोड़े से चावल और ढेर सारी तुअर, वही ढेर सारी दाल डाल के, वो मुँह पे तुअर की दाल चढ़ी है ना तो वही वही आती है। पर अब मैं काफ़ी टाइम से एक डेढ़ महीने से यही दाल पका रही हूँ। ये दाल डाल के और फिर है ना मैंने बड़े मज़ों से खाया था और बच्चों को भी बहुत पसंद आई थी ये। आज तो मेरी दाल भी पूरी फिनिश हो गई थी और आप रोटी से भी खाएंगे तो भी अच्छी लगेगी। तो इस तरह से गर्मी में ये ऐसे खाने काफ़ी अच्छे लगते हैं। तो आप लोग अगर एक बार है ना ये मूंग मसूर की दाल मिलाकर बराबरी क्वांटिटी में और बनाकर देखिएगा, बड़े ही मज़े की लगेगी। और जो मैंने दही बनाया था ना वो भी मैं अभी आप लोगों को दिखाऊंगी कि वो मेरा दही है ना कितना अच्छा जमा था। मैं हस है ना मतलब उसको नवेद को है ना टिफ़िन में रख के दूँगी और शक्कर डाल के मैं उसके टिफ़िन के लिए रख के दूँगी। वो खाना तो बड़े ही मज़ों से हम सब ने इंजॉय करके खाया था, बड़े ही मज़ों का बना था। और ये देखिए दही निकाल रही हूँ। मेरी आज की वीडियो यहीं तो लगती है, अगर आप लोगों को अच्छी लगी हो तो लाइक ज़रूर करना और आगे शेयर भी करना और मुझे अपनी दुआओं में याद रखना। फिर मिलेंगे, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।